Hi guys, welcome back to our YouTube channel. तो गाइस इस वीडियो में हम एप्टीट्यूड के कुछ ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और या और ये सब क्वेश्चन या तो wipro या फिर infosys के पिछले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो देखिए जो पहला हमारे सामने क्वेश्चन है इसमें कह रहा है find the missing term in the third figure, assume the third figure work in the same way as the other two. मतलब कि यहाँ पे हमको जो मिसिंग टर्म है वो फाइंड आउट करना है और जो रूल इस पे अप्लाई होगा वो सेम इस दोनों फिगर पे भी अप्लाई होगा। तो चलिए इस प्रॉब्लम को हम सोल्व करते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ फर्स्ट फिगर में सेवन सिक्स एट फोर और फिफ्टी डाटा दिया है। तो हमको इस पे कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना है और फिफ्टी को लाना है। जैसे कि हम अगर इसको सबको साइड वाला जो जितना भी डाटा दिया इसको अगर हम जोड़ के उसको टू से मल्टीप्लाई कर दें तो हमको फिफ्टी मिल जाता है। जैसे कि seven plus seven plus four plus six plus eight को अगर हम जोड़ देते हैं तो हमको मिल जाता है ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव को अगर हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो हो जाता है फिफ्टी। और सेम यही अगर हम दूसरे फिगर पर अप्लाई करते हैं यही रूल तो हमको फिर से वो भी कंडीशन सेटिस्फाई होता है। अगर हम वन ट्वेल्व और ट्वेंटी और सेवन को ऐड करके उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिल जाएगा ये एटी। तो सिर्फ यही रूल पे हमारा ये भी होना चाहिए। ऐसे ही हम थर्टीन नाइन फोर्टीन एंड इलेवन को जोड़ेंगे तो वो आएगा फोर्टी सेवन, और फोर्टी सेवन को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो हो जाएगा नाइन्टी फोर, यानी कि हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही है। तो अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइज अब की बार ये जो क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इसी पे बेस्ट infosys में आपको दो या तीन क्वेश्चन मिल जाते हैं और wipro में एक से दो क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे सोल्व कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखेंगे अगर सेवन और फाइव का स्क्वायर करके हम उसका माइनस कर दें तो हमको ट्वेंटी फोर मिल जाता है। और इसी प्रकार बारह और सिक्स का स्क्वायर कर दें तो बारह का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर और सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स। अगर इसको हम माइनस कर देते हैं तो हमको मिल जाता है वन हंड्रेड एट, यानी कि दोनों कंडीशन हमारा सेटिस्फाइड कर रहा है। तो हम डायरेक्टली अब answer पे आते हैं, यानी कि नाइन और फोर का भी स्क्वायर करके उसको माइनस कर देंगे तो नाइन का स्क्वायर होता है एटी वन और फोर का स्क्वायर होता है सिक्सटीन। अब इसको अगर हम माइनस करते हैं तो हमको answer में मिल जाता है सिक्सटी फाइव, यानी कि option C will be the right answer.
अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन में एक सीरीज दिया है, इसमें हमको ये मिसिंग नंबर फाइंड करना है। तो अगर ध्यानपूर्वक देखें इस सीरीज को तो ये कैसे कंटिन्यू है, देखिए 124 में अगर 9 को ऐड करते हैं तो हमको मिलता है 133, और 133 में अगर हम 10 को ऐड करते हैं तो 143, और 143 में अगर हम 11 ऐड करते हैं तो 154। यानी कि हर बार क्या हो रहा है कि 9 के बाद जितनी भी संख्याएं हैं एक से इंक्रीमेंट होके ऐड की जा रही है प्रीवियस संख्या में, जैसे 9 के बाद 10, 11, 12 और 13। इसी प्रकार यहाँ पे अगर हम यहाँ क्या ऐड हो रहा है 9, यानी कि 124 में अगर हम 9 ऐड करते हैं तो वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 133। अगर आपको सोल्यूशन समझ में ना आया हो तो फिर से यहाँ पे आप देख लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which of the following letter will be tenth letter from the left in if the letter at even position are replaced by succeeding letter in the word. मतलब ये एक वर्ड दिया है, इसमें कह रहा है कि लेफ्ट से दसवां नंबर वर्ड, सॉरी दसवां नंबर लेटर क्या होगा, मतलब लेफ्ट इस साइड में अगर ये वो लेटर अगर सक्सीडिंग लेटर से, मतलब उसके जैसे, जैसे आई के बाद क्या आता है, आई के बाद जे, ए के बाद क्या आता है बी, तो वो होता है सक्सीडिंग लेटर। तो जैसे इसमें दसवां लेटर, तो दसवां लेटर क्या होगा हमारा, ये होगा आई। तो आई को अगर रिप्लेस करते हैं इसके बाद वाले लेटर से तो क्या होगा, आई के बाद क्या आता है आई जे, यानी कि J, D will be right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में भी हमको एक सीरीज दिया हुआ है और इसमें हमको दो मिसिंग नंबर फाइंड आउट करना है। तो इस सीरीज में क्या हो रहा है कि एक में अगर आप दो जोड़ेंगे तो हमको मिलेगा कितना, तीन, और तीन में अगर हम चार जोड़ते हैं तो सात, और सात में अगर हम छः जोड़ते हैं तो तेरह। यानी कि क्या हो रहा है, यहाँ टू का टेबल जो है हर बार ऐड हो रहा है, या ऐसा भी आप कह सकते हैं कि इवन नंबर ऐड हो रहा है। तो यहाँ फिफ्टी सेवन में कितने बार ऐड करना है, फिफ्टी सेवन में अगर हम सिक्सटीन ऐड करेंगे तो हमको मिल जाएगा सेवेंटी थ्री, और सेवेंटी थ्री में सिक्सटीन, सिक्सटीन के बाद वाला इवन नंबर यानी कि एटीन अगर हम ऐड करते हैं तो हमको मिल जाता है रिजल्ट नाइन्टी वन, यानी कि ऑप्शन ए जो है हमारा सही आंसर होगा। तो गाइज अब आपको हम एक क्वेश्चन दे रहे हैं, अब आपको उसको सॉल्व करना है और आंसर को कमेंट में आपको टाइप करना है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दो पजल दिए हैं, दोनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं। जो कंडीशन इस पे अप्लाई होगा वही इस पे भी, और आपको यहाँ पे मिसिंग नंबर फाइंड करना है। और यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों ऑप्शन में जो सही है उसको आपको कमेंट में लिखना है।